तो फिर से एक बार वेलकम है, स्वागत है, तो हमारे सामने यहां पर प्रश्न है, साख क्या है, क्या बोलना है, साख क्या है, तो हमें साख के बारे में बताना है, तो आए इसको उत्तर में देखते हैं, साख का अर्थ, साख का अर्थ होता है विश्वास, या भरोसा, अत्व साह होता है लेकिन ये विश्वास किस पर साख का मतलब विश्वास तो ये विश्वास किस पर होना चाहिए तो हम साख बोलेंगे तो इसी के लिए आगे हम लोग समझेंगे तो देखिए अर्थ विवस्था में साख का अर्थ रीन लाउटाने रीन का मतलब कर्ज लाउन रीन लोटाता है या नहीं लोटाता है भुकतान कर पाता है कि नहीं कर पाता है कोई आपके पास रुपिया पाता है तो उसको हमें भुकतान करना पड़ेगा तो भुकतान करने की जो छमता है उसमें विश्वास से है यानि वे विश्वास जो है किसी वेक्ति के छमता पर वि भुशादे, वीस्वास मतलब रीन लोटाने या भुक्तान करने की छंता में विस्वास से है, अब यदि रीन की बारी आएगा तो इसमें दो बाते होंगे, इसलिए कहा गया कि साख का दो पक्च होता है, वे दो पक्च क्या है, देखिए, पहला पक्च है रीन दाता, रीन मत जब देगा जब उसको आप पर विश्वास होगा रोट पर चलते हुए वेक्ति को कोई रीन देगा नहीं देगा ना आपको कोई जानता है वही आपको रीन देगा करज देगा तो वह आपके विश्वास के आधर पर रीन देता है अब देखिए रीनी रीनी मतलब जो रीन ल निस्चित का मतलब फिक्स और अबधी का मतलब समय एक निस्चित अबधी एक फिक्स समय के बाद उतना ही रुपिया मुद्रा का मतलब रुपिया होता है इसलिए मुद्रा कहिए या रुपिया कहिए जितना रुपिया ब्याज सहीत लौटाना पड़ता है यानि रीनी जितन में जाकर के देख सकते हैं वीडियो देखने के लापका दन्मात